कल मैंने एक प्रेस कॉंफरेंस करके ये समझाया कि C.A. कैसे देश के लिए बेहत खतरनाक कानून है और इसे वापस लिया जाना चाहिए आज सुबह माननिय ग्रह मंतरी श्री अमिच शाजी ने जो कल मैंने प्रेस कॉंफरेंस की थी उसके उपर उन्होंने बयान जारी किया है उसी का जवाब देने के लिए मैं आज आपसे मुखातिब हो रहा हूँ मैंने उनका बयान सुना माननिय ग्रह मंतरी जी का अपने पूरे बयान में जो प्रश्ण मैंने कल उठाए थे उसका किसी भी एक भी प्रश्ण का उन्होंने जवाब नहीं दिया उन्होंने केवल मुझे गाली गलोज किया है कि जिवाल भरष्ट है कि जिवाल ये है कि जिवाल ऐसा है कि जिवाल वैसा है मुझे छोड़ दीजे, मैं important नहीं हूँ, देश important हैं, देश के 140 करोड़ लोग important हैं, उनकी बात करते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आज हम पूरा देश मिलके, सारी सरकारे मिलके, अपने देश के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ हैं जो इतनी भारी संख्या में बाहर से आप पाकिस्तान, बांगलादेश के लोगों को हमारे देश में लाके बसाना चाहते हो, उनको नौकरियां कहां से दोगे, उनके लिए नौकरियां कहां से आएंगी, पहले अपने बच्चों के लिए तो नौकरी का इंतिजाम कर लो, ये म उनके लिए घर, उनके लिए नौकरियां, उनके लिए संसाधन कहां से आएंगे, अपने देश में इतनी गरीबी है, अपने देश में और लोगों के पास नौकरियां नहीं है, घर नहीं है, उनको कहां से लाके बसाओगे, आजादी के बाद काफी बड़े स्तर के उपर मा भार्त से पाकिस्तान और बांगलादेश गए थे और बहुत सारे लोग वहाँ से इधर आये थे। अब जो ये माइग्रेशन इस C.A. की वज़े से होने करोड अलप संख्यक रहते हैं पाकिस्तान बांगलादेश और अफगानिस्तान में मिला के लगबग धाई से तीन करोड अलप संख्यक रहते हैं वहाँ बहुत गरीब है उनके अज रोजगार नहीं है भारत में आतो आना और भारत की नागरिक्ता मिलना उनके लिए तो बहुत बड़े सपने की तरह है और अगर हमने भारत के दरवाजे खोल दिये इतनी बड़ी संख्या में लोग आने वाले हैं जिसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते इन धाई तीन करोड लोगों में से अगर एक डेड़ करोड लोग भी आ गए तो कहां बसाया जाएगा उनको क्या करेंगे उनका ये मेरा प्रेश कल मैंने एक प्रेस कॉंफरेंस करके ये समझाया कि सीए कैसे देश के लिए बेहत खतरनाक कानून है और इसे वापस लिया जाना चाहिए आज सुबह माननिये ग्रह मंत्री श्री अमित शाजी ने जो कल म उन्होंने बयान जारी किया है उसी का जवाब देने के लिए मैं आज आप से मुखातेब हो रहा हूं मैंने उनका बयान सुना मानिये ग्रह मंत्री जी का अपने पूरे बयान में जो प्रश्न मैंने कल उठाए थे उसका किसी भी एक भी प्रश्न का उन्होंने जवाब ने दिया उन्होंने केवल मुझे गाली गलोज किया है कि जीवाल भ्रष्ट है एजी यह है कि जीवाल ऐसा है कि मुझे छोड़ दीजिया मैं इंपोर्टन नहीं हूँ देश की 140 क्रोड लोग इंपोर्टन इंप उनकी बात करते हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं कि आज हम पूरा देश मिलके सारी सरकारे मिलके अपने देश के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ हैं जो इतनी भारी संख्या में बाहर से आप पाकिस्तान, बांगलादेश के लोगों को हमारे देश में लाके बसाना चाहते हो उनको नौकरियां कहां से दोगे, उनके लिए नौकरियां कहां से आएंगी पहले अपने बच्चों के लिए तो नौकरी का इंतिजाम कर लो ये मेरा कलमूल प्रश्न था, उनके लिए घर कहां से आएंगे जो आप इतनी बड़ी संख्या में पाकिस्तान से बांगलादेश से लोगों को लाके अपने देश में बसाना चाहते हो नोकति अपने देश में इतनी गरीबी है अपने देश में लोगों के पास नोकरिया नहीं है घर नहीं उनको कहां से लाके बसाऊंगे आज़ादी के बाद काफी बड़ए इस तर्के उपर रसावता बहुत सारे भारत बहुःत से C.A. की वज़े से होने वाला है ये उससे कहीं ज्यादा बड़ा migration होने वाला है पाकिस्तान बंगलादेश अफगानिस्तान इनका कहना है कि C.A. के तहट इनके अलप संख्यक जो हैं वो अगर भारत में आके रहना चाहेंगे तो उन्हें उस बात की मंजूरी कских congrats में पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान में बहुत गरीब है उनके जोज़गार नहीं है भारत में आतो आंना और भारत की नागरिक्ता मिलना उनके लिए तो बहुत बड़े सपने की तरह है और और अगर हमने भारत के दरवाजे खोल दिये इतनी बड़ी संख्या में लोग आने वाले हैं जिसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते इन धाई तीन करोड़ लोगों में से अगर एक डेड़ करोड़ लोग भी आ गए तो कहां बसाया जाएगा उनको क्या करेंगे उनका ये मेरा प्